Hello and welcome to this video. This is Krish Nagvanshi. Friends, आज की क्लास में हम प्रोनाउन टॉपिक पर डिस्कस करेंगे और ये प्रोनाउन का पहला पार्ट है। जैसा कि आप जानते हैं कि MPSI में प्रोनाउन से रिलेटेड क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते रहे हैं, तो आज हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक को हम विथ फुल डिटेल्स और पूरे कॉन्सेप्ट के साथ डिस्कस करेंगे। साथ ही में आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस हम ज़्यादा से ज़्यादा कराएंगे ताकि आप, आपकी अच्छे से अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले हम समझते हैं कि प्रोनाउन क्या है और इसका यूज़ कैसे करते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं प्रोनाउन क्या है और इसका यूज़ कैसे करते हैं। यहाँ पास डिफिनीशन लिखा हुआ है, pronoun is a word, pronoun is a word which replaces a noun to avoid its repetition. यानी जो प्रोनाउन है एक वर्ड है और यह नाउन के रिपीटेशन को अवॉइड करता है। ओके, चलिए जैसे एक एग्जांपल लिखा है, Krishna is a teacher, Krishna teaches English, Krishna treats Krishna's students as Krishna's own children. अब यहाँ पास आप देख रहे हैं कृष्णा वर्ड कई बार आया है, कृष्णा नाउन जो है कई बार है। यहाँ पास एक आया, फिर कृष्णा आया, फिर कृष्णा, फिर कृष्णा, फिर यहाँ पास कृष्णा। तो हमें क्या करना है कि इसके रिपीटेशन को, नाउन के रिपीटेशन को अवॉइड करना है। उसकी जगह हमको किसका यूज़ करना है, प्रोनाउन का यूज़ करना है। तो यहाँ पास दिया कृष्णा इज अ टीचर और फिर कृष्णा दिया है तो कृष्णा के लिए क्या आएगा, यहाँ ही आएगा, ही टीचेस इंग्लिश। फिर कृष्णा दिया है तो इसकी जगह भी किसका यूज़ करेंगे, ही का यूज़ करेंगे। ही ट्रीट्स कृष्णाज, कृष्णा यानी कि पजेसिव तो हो जाएगा यहाँ पास ही हो जाएगा। फिर इसके बाद दिया है कृष्णा यहाँ पास भी, तो यहाँ पास भी क्या आएगा, हिज आएगा। यानी पूरा का पूरा जो सेंटेंस का सीक्वेंस होगा वो होगा Krishna is a teacher, he teaches English, he treats his students as his own children. अब आप देख रहे हैं कि कृष्णा वर्ड की जगह हमने किसका यूज़ कर दिया, प्रोनाउन का यूज़ किया है। अब कृष्णा के लिए हमने ही प्रोनाउन का क्यों यूज़ किया है, मैं आगे की स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा, जहां हम चार्ट ऑफ प्रोनाउन डिस्कस करेंगे, कहाँ ही आता है और सी आता है, यहाँ पास हिज क्यों आया है, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपको यहाँ ये समझना है कि यहाँ पास हम ही का यूज़ क्यों कर रहे हैं। ही का यूज़ इसलिए कर रहे हैं कि प्रोनाउन क्या करता है, नाउन के रिपीटेशन को अवॉइड करता है। यानी अगर नाउन बार बार रिपीट हो रहा है तो हम उसकी जगह किसका यूज़ करेंगे, प्रोनाउन का यूज़ करेंगे। ओके, आपको यहाँ तक क्लियर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको इस चार्ट को अच्छी तरीके से लर्न करना है, क्योंकि आज की क्लास में हमारे जितने भी क्वेश्चंस हैं इन्हीं प्रोनाउन से रिलेटेड हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे पर्सनल प्रोनाउन। पर्सनल प्रोनाउन में ये आएगा सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव को नॉमिनेटिव भी आप बोलते हैं। फिर है आपका ऑब्जेक्टिव, ये चीज़ें पढ़ेंगे। फिर आपका पजेसिव हो गया, पजेसिव ये है। फिर इसके बाद ये क्या दिया हुआ है, रिफ्लेक्सिव दिया हुआ है। तो इसे आपको ध्यान से लिखना है और फिर मैं आगे आपको समझाता हूँ। चलिए आप लिख लिए होंगे, अब इसे हम एक एक समझते हैं। सबसे पहले आपको समझना है कि फर्स्ट पर्सन में कौन कौन से प्रोनाउन आते हैं। फर्स्ट पर्सन में आता है आई और बी। ये जितने भी रेड सर्कल में लिखे हुए हैं ये क्या है, हमारे फर्स्ट पर्सन में आते हैं, यानी आई और बी किसमें आएगा, फर्स्ट पर्सन में। फिर इसके बाद आपको दिया होगा यू, यू किसमें आएगा, सेकंड पर्सन में आएगा। तो ये हो गया आपका आई भी फर्स्ट पर्सन में और यू हो गया आपका सेकंड पर्सन में। किसमें हो गया, सेकंड पर्सन में हो गया। ओके, इसके बाद ये जो ब्लैक में लिखा है ही सी दे इट, ये सब हमारे किसमें आएंगे, थर्ड पर्सन में आएंगे। तो फर्स्ट पर्सन में कौन कौन आया, फर्स्ट पर्सन में आई आ गया और फिर आपका वी आ गया। सेकंड पर्सन में क्या है, सेकंड पर्सन में आपका यू आ गया। थर्ड पर्सन में आपके कौन कौन से आएंगे, ही सी इट दे और किसी भी व्यक्ति का नाम हो, तो ये किसमें आएंगे, हमारे थर्ड पर्सन में आएंगे। अब आपको समझना ये है, आपको समझना ये है कि इनका यूज़, इनका यूज़ हमेशा किस में किया जाता है, सब्जेक्टिव केस में किया जाता है। और ये सारे वर्ड जो लिखे हुए हैं ये, ये किसमें यूज़ किए जाएंगे, ऑब्जेक्टिव केस में यूज़ किए जाएंगे। कैसे यूज़ करना है मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाते हूँ। जैसे देखिए, मुझे बोलना हो कि मैं बाज़ार जा रहा हूँ तो क्या बोलूँगा, I am going to market, I am going to market. Okay, क्या कभी भी ऐसा बोला जाता है me am going to market? क्या आप ऐसा बोल सकते हैं me am going to market? नहीं बोल सकते, क्योंकि मी किसमें आ रहा है, सब्जेक्ट में आ रहा है, और मी का सब्जेक्ट क्या होता है, आई होता है। तो आपको हमेशा याद ये रखना है कि जब भी, जब भी सब्जेक्टिव केस में यूज़ करना है, जब भी सब्जेक्ट में यूज़ करना है तो इन प्रोनाउन का यूज़ करना है, और जब भी ऑब्जेक्ट में यूज़ करना है इन प्रोनाउन का यूज़ करना है। अब कहाँ कहाँ ऑब्जेक्ट प्रोनाउन का यूज़ होता है ये चीज़ आप बिल्कुल रफ में नोट कर लीजिए, अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए कि अगर कोई प्रिपोजिशन है, अगर कोई प्रिपोजिशन है तो उसके बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ किया जाएगा। याद रखिएगा कि अगर प्रिपोजिशन है तो प्रिपोजिशन के बाद हमेशा कौन सा केस आएगा, ऑब्जेक्टिव केस आएगा। ओके, इतना आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं पजेसिव केस की। तो पजेसिव केस में आप दो सीक्वेंस देख रहे हैं, एक देख रहे हैं माई या माइन, फिर देख रहे हैं अवर, फिर योर, हिज, हर, देयर. तो आप इनके बाद क्या देख रहे हैं, डॉट डॉट देख रहे हैं कि माई के बाद डॉट डॉट है, योर के बाद डॉट डॉट है, फिर इसके बाद अवर के बाद डॉट डॉट है, और इनके बाद माइन, अवर्स, योर्स, His, his के बाद तो दिया ही नहीं है, हर्स, देयर्स के बाद क्या है, डॉट नहीं है। तो यहाँ पास क्या समझना है, सबसे पहले आप ये समझे कि आई का ऑब्जेक्ट मी होता है और आई का पजेसिव माई या माइन होता है और आई का रिफ्लेक्सिव क्या होता है, my self. इसी तरह वी का ऑब्जेक्टिव अस होता है और वी का पजेसिव क्या होता है, आवर या अवर्स होता है और इसका रिफ्लेक्सिव क्या होता है, our selves होता है। इसी तरह यू का पजे, यू का ऑब्जेक्ट you होता है, यू का पजेसिव योर या योर्स होता है और यू का रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होता है, your self या फिर your selves होता है। कहाँ होता है मैं आगे डिस्कस करूंगा। इसी तरह ही का ऑब्जेक्ट हो जाएगा हिम और पजेसिव हो जाएगा हिज और रिफ्लेक्सिव हो जाएगा हिम सेल्फ। इसी तरह सी का ऑब्जेक्ट हो जाएगा हर और सी का पजेसिव हो जाएगा हर या हर्स और इसका रिफ्लेक्सिव हो जाएगा हर सेल्फ। इसी तरह दे का ऑब्जेक्ट होगा देम और इसका पजेसिव होगा देयर या देयर्स और इसका रिफ्लेक्सिव हो जाएगा देम सेल्फ। It का होगा ऑब्जेक्ट it और इट का पजेसिव होगा इट्स और इसका रिफ्लेक्सिव होगा it self. इतना आप समझ गए। अब चलिए आपको मैं समझाता हूँ। अब आपको समझना यह है कि कहाँ माइन का यूज़ होना है और कहाँ माई का यूज़ होना है। तो याद रखेंगे जब भी ये वाली सीरीज़, ये वाली जो सीरीज़ जिसमें मैं आपको ये ब्लैक कर रहा हूँ, इस वाली सीरीज़ में हमेशा नाउन आएगा, मतलब माई के बाद नाउन हमेशा आएगा। जैसे आ जाए मेरा भाई, तो मेरा भाई my brother. अब यहाँ पास ब्रदर क्या है, एक नाउन है, तो माई का यूज़ हम कहाँ करेंगे, जब नाउन होगा। इसी तरह योर का यूज़ कहाँ करेंगे, जब नाउन होगा। तो मेरा भाई my brother, तुम्हारा भाई your brother, हमारा भाई अवर ब्रदर, उसका भाई his brother, लड़की है तो हर ब्रदर, उनका भाई their brother, ऐसे यूज़ हम करेंगे। अब माइन का यूज़ कहाँ करेंगे, माइन का यूज़ वहाँ करेंगे जहाँ नाउन नहीं दिया होगा। यानी हम माई का यूज़ करेंगे जब नाउन दिया होगा और माइन का यूज़ वहाँ करेंगे जहाँ नाउन नहीं दिया होगा। यानी जब भी आई के पजेसिव की बात होगी तो माई या माइन का यूज़ करेंगे, लेकिन हम ये देखेंगे कि माई के बाद यदि नाउन है तो हम माई का यूज़ करेंगे, यदि नाउन नहीं है तो केवल और केवल हम माइन का यूज़ करेंगे। ओके, फिर से समझिएगा, अगर नाउन दिया है तो माई का यूज़ करेंगे, अगर नाउन नहीं दिया है तो माइन का यूज़ करेंगे। इसी तरह अगर नाउन दिया तो अवर का यूज़ करेंगे, नाउन नहीं दिया है तो अवर्स का यूज़ करेंगे। इसी तरह नाउन दिया तो योर का यूज़ करेंगे और नाउन नहीं दिया है तो योर्स का यूज़ करेंगे। इसी तरह आप सारे प्रोनाउन को, पजेसिव प्रोनाउन को डील करेंगे। अब बात करते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि आई का रिफ्लेक्सिव you होता है, वी का रिफ्लेक्सिव our self होता है, यू का your self होता है, ही का हिम सेल्फ होता है। बस इतना आपको याद रखना है। ओके, बाकी हम जब क्वेश्चन में डील करेंगे तो आपको छोटी छोटी प्रॉब्लम जो वहाँ आएगी वो मैं समझाता जाऊँगा। सो ओके, तो यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम? ओके, I hope कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया, आ गया होगा। आप इस चार्ट को, आप इस चार्ट को अच्छे तरीके से लर्न कर लेंगे, माइंड में सेट कर लेंगे कि आई का ऑब्जेक्ट मी, पजेसिव माई या माइन और इसका रिफ्लेक्सिव my self. इसी तरह सारे प्रोनाउन को आपको अच्छे तरीके से डिस्कस करना है। अब चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन सीट।
अपनी सीरीज शुरू करते हैं जिसमें हम 25 क्वेश्चंस लाए हैं और जो 25 क्वेश्चन है इन्हीं प्रोनाउन से रिलेटेड है। आज की क्लास में जो क्वेश्चंस हैं वो personal pronoun, personal pronoun, possessive pronoun और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन से रिलेटेड है। और जो आगे क्वेश्चन होंगे हम आगे की बात करेंगे, रिलेटिव प्रोनाउन की बात करेंगे, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन की बात करेंगे, बट फिलहाल हमें इन्हीं पे डिस्कस करना है। चलिए शुरू करते हैं क्लास। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, लिखा है may I know to that dash I am speaking, may I know to that dash I am speaking. अब आप बताइए टू क्या है? टू एक प्रेपोजिशन है। टू एक क्या है? प्रीपोजिशन है। है कि नहीं है प्रीपोजिशन? बोलिए, सही बोल रहे हैं कि नहीं? आप बोलेंगे यस सर, प्रीपोजिशन है। और प्रीपोजिशन के बाद मैंने आपको बताया था कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है। तो यहाँ ध्यान ये देना है, हु तो सब्जेक्ट के लिए यूज़ होता है, हु किसके लिए यूज़ होता है? सब्जेक्ट के लिए। और हुम किसके लिए यूज होता है? ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है, ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है हुम। तो यहाँ पास ऑब्जेक्टिव केस कौन सा रहा? हु रहा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा हुम। क्यों होगा हुम? क्योंकि टू के बाद ऑब्जेक्टिव केस का यूज होता है और ऑब्जेक्टिव केस के लिए हम हुम का यूज करते हैं। ओके, तो ये क्लियर। अब ये आप ध्यान यहाँ सीक्वेंस याद रख लें, हु सब्जेक्ट के लिए हो, यूज होता है, हुम ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है और हुज पजेसिव के लिए यूज होता है, और हुज के बाद नाउन आता है। ओके, ये हम बाद में आपको डिस्कस करेंगे, बट फिलहाल आपको याद रखना है कि हुज सब्जेक्ट में यूज होता है, हुम ऑब्जेक्ट में यूज होता है और हुज पजेसिव के लिए यूज होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हुम, क्योंकि टू के बाद क्या आएगा? ऑब्जेक्टिव केस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, he asked Anil why that dash father has had lost his temple. अब देखिए मैंने आपको क्या बताया था कि हम, मैंने आपको बताया था कि जब भी हमें पजेसिव प्रोनाउन का यूज़ करना होगा तो नाउन दिया होगा तो हम जैसे माई या माइन की बात करें, माई के बाद आएगा तो नाउन आएगा, ओके, और माइन के बाद कोई भी नाउन नहीं आएगा, यानी जब भी नाउन दिया होगा तो हम माइन का यूज़ नहीं करेंगे। ओके, अब यहाँ देखते हैं किसका यूज़ होना है। Okay, he asked Anil why that dash father had lost his temple. अब देखिए यहाँ पास किसके बाद आ सकता है, यहाँ पास देखिए, यहाँ पास दिया हुआ है फादर। अब फादर दिया हुआ है, वाई डैड डैश फादर, तो ही का पजेसिव क्या बनेगा? आप बोलेंगे सर ही का पजेसिव क्या होता है? हिज होता है। तो आंसर में देखिए हिज दिया हुआ, तो ये हमारा पहला आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन क्या बनेगा? He asked Anil why his father had lost his temple. अब ही का पजेसिव हम लेंगे, अब ये किसका पजेसिव होता है? ये तो दे का होता है, और ये किसका होता है? आई का होता है, और ये किसका होता है? वी का होता है। तो इनका यूज़ तो हम करेंगे नहीं, ही का पजेसिव क्या होगा? हिज होगा। ओके, यहाँ तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं।
With that dash the team is fine. अब देखिए विथ क्या है, एक प्रीपोजिशन है, है ना प्रीपोजिशन, और मैंने आपको बताया था कि प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ होना है। ऑब्जेक्टिव केस, तो देखिए इसमें ऑब्जेक्टिव क्या है, ये तो हर तो पजेसिव है तो कट गया, देयर भी क्या है पजेसिव तो कट गया, अवर भी क्या है पजेसिव तो कट गया, बचा क्या हिम, तो क्या हो जाएगा with him the team is fine. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। Raj has distributed the fund between, between that dash and me. अब बताइए बिटवीन क्या है, बिटवीन एक प्रीपोजिशन है, बिटवीन क्या है एक प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आएगा ऑब्जेक्टिव केस। तो हर्ष क्या है पजेसिव तो ये कट गया, देयर भी क्या है पजेसिव तो ये कट गया, और सी क्या है सब्जेक्टिव तो ये भी कट गया, बचा क्या हर, तो हर क्या हो जाएगा आपका आंसर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। One should keep that dash promises. अब आपको यहाँ याद ये रखना है कि जब भी सब्जेक्ट आपको वन दिया हो, जब भी सब्जेक्ट वन दिया हो और बात करे पजेसिव का, तो वन का पजेसिव हमेशा वंस होता है। ये रटने वाली चीज़ है, आप इसको रट लीजिए कि जब भी सब्जेक्ट आपको वन दिखता है तो वन का पजेसिव क्या होता है, वंस होता है, ना कि हिज होगा, ना हर होगा, ना अवर होगा। तो जैसे ही वन दिखे सब्जेक्ट में और पजेसिव पूछे तो वन का पजेसिव क्या होगा, वंस होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The teacher scolded, the teacher scolded that dash me and you, you and me, myself and yourself, yourself and itself. पहली बात आप ये बात बताइए कि ये क्या है, हमारा सब्जेक्ट है, फिर क्या ये है मेन वर्ब, तो इसके बाद क्या आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा। तो यहाँ पास दिया है my self, your self, तो ये दोनों तो आएंगे नहीं, तो ये दोनों हमारे कट गए। अब बात करते हैं इन दोनों ऑप्शन में से कौन सा होगा, ये कट गया, ये कट गया, अब इनकी बात करते हैं। अब आपको जो मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ उसको याद रखना है, याद ये रखना है कि जब भी प्रोनाउन का सीक्वेंस पूछे आपको, जब भी प्रोनाउन का सीक्वेंस पूछे तो आपको क्या करना है, अगर गुड एक्ट में आ रहा है, मतलब सेंटेंस में आपको ये फील हो कि ये गुड एक्ट में आ रहा है, मतलब बात अच्छी हो रही है, मतलब आ, अच्छी बात है या कहें गुड हैबिट के लिए है, जो काम करना अच्छा होता है, तो जो प्रोनाउन का सीक्वेंस होता है वो होता है 231। ऐसा क्यों होता है आप थोड़ा सा समझिए। देखिए मान लीजिए मैं इंस्टीट्यूट चला रहा हूँ, ओके, मेरे यहाँ स्टूडेंट्स आ रहे हैं। अब स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाते हैं, जब स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाएंगे तो मैं क्रेडिट पहले किसको दूंगा, सेकंड पर्सन, और सेकंड पर्सन में क्या आएगा, स्टूडेंट्स आएंगे, आएंगे ना, तो पहले क्रेडिट किसको दूंगा, सेकंड पर्सन को दूंगा, फिर किसको दूंगा, थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन में कौन आएगा, टीचर आएगा, तो फिर किसको दूंगा क्रेडिट, मैं टीचर को दूंगा, और फिर फर्स्ट पर्सन में आऊँगा मैं, तो मैं भी क्रेडिट लूँगा। तो यानी सबसे पहले मैं स्टूडेंट को क्रेडिट दूंगा, फिर टीचर को क्रेडिट दूंगा, और फिर मैं खुद क्रेडिट लूँगा। तो याद क्या रखना है कि जब भी सेंटेंस में गुड एक्ट की बात होगा तो जो प्रोनाउन का सीक्वेंस होगा वो 231 होगा, और जब भी, जब भी बैड एक्ट की बात हो, यानी कि ऐसी चीज़ें जो नहीं होनी चाहिए, तो उसका सीक्वेंस क्या होता है, 123 होता है। उसका सीक्वेंस क्या होता है, 123, यानी कि जब भी मिस्टेक हो जाए, मतलब कोई गलती हो जाए या फिर आ, कहें जो बैड एक्ट के अंतर्गत आए, मतलब आपको सेंटेंस में फील हो कि ऐसा काम नहीं होना चाहिए, गलत बात है, ओके। तो जो सीक्वेंस होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, 123। यानी कि जब स्टूडेंट्स, जैसे मैं एग्जांपल जो आपको बताया था, मान लीजिए स्टूडेंट्स एकेडमी में आ रहे हैं और कोई भी स्टूडेंट सेलेक्ट नहीं होता है, तो सबसे पहले जिम्मेदारी कौन लेगा, मैं, फर्स्ट पर्सन, यानी जिसकी इंस्टीट्यूट है। फिर सेकंड पर्सन में कौन आएगा, स्टूडेंट आएंगे, और फिर थर्ड पर्सन में कौन आएगा, टीचर्स आएगा। तो याद रखना है हमेशा कि जब गुड एक्ट होगा तो 231 का सीक्वेंस होगा और जब बैड एक्ट होगा तो 123 का सीक्वेंस होगा। अब यहाँ पास देखिए 123 के सीक्वेंस में क्या आएगा, फर्स्ट पर्सन होता है आई और वी होता है फर्स्ट पर्सन, तो यहाँ फर्स्ट पर्सन में क्या दिया है, मी दिया है, और फिर सेकंड पर्सन क्या दिया है, यू दिया है, यानी कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पहला वाला हो जाएगा, the teacher scolded me and you. ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है फ्रेंड्स, हमेशा आप याद रखिएगा कि जब भी गुड एक्ट होगा तो हमारे प्रोनाउन का जो सीक्वेंस होगा 231 होगा। 231 यानी कि दो मतलब यहाँ पास हो जाएगा सेकंड पर्सन और थर्ड मतलब यहाँ third person, first first person, और जब भी आपकी मिस्टेक या फिर बैड एक्ट में आएगा तो सीक्वेंस कितना होगा, 123 का होगा। और यहाँ पास फर्स्ट का मतलब होगा फर्स्ट पर्सन, फिर सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन। इससे बेस्ट समझाने का तरीका मुझे ऐसा नहीं लगता है कि हो सकता है, तो हमेशा आप इस चीज़ को याद रखेंगे जब भी प्रोनाउन का सीक्वेंस पूछा जाएगा, और आगे भी इसी तरह क्वेश्चन लिए हों। चलिए आप बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन में, by dash dash was Ramayana written. By क्या है फ्रेंड्स, एक प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन है ना। आप बोलेंगे सर आपने बताया था बाई के बाद एक प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ करते हैं, तो हु क्या है, सब्जेक्टिव, तो ये नहीं आएगा। हुम एवर क्या है, हुम एवर भी ऑब्जेक्टिव है, बट यहाँ पास हुम का यूज़ नहीं करेंगे, हुम एवर का यूज़ वहाँ करते हैं। आपको मैं हुम एवर का यूज़ बाद में बताऊंगा कि हुम एवर का यूज़ हम करते कहाँ हैं। फिलहाल अभी आपको ध्यान ये रखना है कि प्रीपोजिशन के बाद हुम का यूज़ होता है, तो ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ होता है। यहाँ पास ऑब्जेक्टिव क्या है, हुम है, तो यहाँ पास आंसर क्या होगा, हुम होगा। अब हुम एवर का यूज़ कहाँ होगा, आगे जब मैं आपको रिलेटिव प्रोनाउन पढ़ाऊंगा तो वहाँ बताऊंगा विच का यूज़ और हुम का यूज़, हुम एवर का यूज़, ओके, और हु का भी यूज़ बताऊंगा। बट फिलहाल आपको यहाँ पास ये समझना है कि बाय एक प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ होगा और ऑब्जेक्टिव केस क्या है यहाँ पास, हुम है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब देखिए यहाँ पास see you and I can dash dash work. अब यहाँ पास एक नया कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा रहा हूँ, याद रखेंगे। जब भी तीन प्रोनाउन एक साथ दिए हों, जब भी तीन प्रोनाउन एक साथ दिए हों, यानी कि थर्ड पर्सन दिया हो, सेकंड पर्सन दिया हो, फर्स्ट पर्सन दिया हो, यानी जब भी सेकंड पर्सन यानी first person, second person, third person एक साथ दिए हों, तो जो सीक्वेंस होता है यहाँ पास देखिए क्या आएगा, वर्क दिया हुआ है, वर्क यानी कि आएगा तो पजेसिव आएगा। अब वर्क क्या है यहाँ पास, नाउन है, तो नाउन है तो हर्ष तो होगा नहीं क्योंकि हर्ष के बाद नाउन नहीं आता, योर्स भी नहीं होगा क्योंकि योर्स के बाद नाउन नहीं आता। अब या तो आएगा अवर या फिर आएगा देयर्स। तो हम कैसे पहचाने कि यहाँ अवर आएगा कि देयर आएगा, अब आप समझिएगा कि जब भी तीन प्रोनाउन एक साथ हो और उसमें फर्स्ट पर्सन हो तो जो सीरीज चलेगी आगे की ऑब्जेक्ट उसका होगा अस होगा, और उसका जो पजेसिव होगा अवर होगा या फिर अवर्स होगा, और उसका जो रिफ्लेक्सिव होगा वो क्या होगा, उसका रिफ्लेक्सिव क्या होगा, आवर सेल्व्स होगा। तो फिर से लिख रहा हूँ मैं, यानी जब तीनों एक साथ होंगे, आई साथ में दिया रहेगा तो इसका ऑब्जेक्टिव बनेगा अस और इसका पजेसिव बनेगा अवर या फिर अवर्स, आप लिख लीजिएगा, और इसका पजेसिव बनेगा आवर सेल्फ, यानी कि वी वाली सीरीज हम लेके चलेंगे जब तीन प्रोनाउन एक साथ रहेंगे और आई दिया हो, हमेशा याद रखेंगे आई दिया, चाहे दो ही प्रोनाउन हो, मान लीजिए दिया होता सी एंड आई, तो आई के कारण यहाँ पास ऑब्जेक्टिव इसका बनता अस और इसका पजेसिव बनता अवर या अवर्स, और इसका रिफ्लेक्सिव क्या बनता आवर सेल्फ। इसी तरह दूसरा कॉन्सेप्ट आपको याद ये रखना है कि जब भी, जब भी दो प्रोनाउन एक साथ दिए हो, मान लीजिए तीन दिए हो लेकिन आई ना रहे, आई ना रहे तो फिर यू वाला चलेगा। तो यू का ऑब्जेक्ट क्या होता है, यू होता है, और यू का पजेसिव क्या होता है, योर या फिर योर्स होता है, और यू का रिफ्लेक्सिव क्या होता है, your self होता है। ओके, इसको आप लिख लीजिए। फिर से मैं बोल रहा हूँ, जब तीन प्रोनाउन या दो प्रोनाउन एक साथ में हो, आई हो तो आई का ऑब्जेक्ट यहाँ पास जो बनेगा अस बनेगा, इसका पजेसिव बनेगा अवर या अवर्स बनेगा, और इसका जो रिफ्लेक्सिव बनेगा आवर सेल्फ बनेगा। लेकिन आई ना हो, यू हो, और यू के अलावा दो प्रोनाउन दिए हुए हो या दो नाउन दिए हो तो आप क्या करोगे, यू का लेके चलोगे, यानी यू आएगा, फिर उसका योर या योर्स आएगा, फिर your self आएगा। लेकिन जब भी आपको आई और यू न दिए हों और दो प्रोनाउन एक साथ हो या तीन प्रोनाउन एक साथ दिए हों तो फिर आपको क्या लेके चलना है, दे का लेके चलना है। तो इनका क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट देम बनेगा, फिर इनका पजेसिव बनेगा देयर या फिर देयर्स बनेगा, और इनका जो रिफ्लेक्सिव बनेगा देम सेल्फ बनेगा। फिर से आप रफ में नोट कर लीजिएगा, मैं रिपीट कर रहा हूँ। जब भी तीन प्रोनाउन एक साथ दिए हो, आई दिया हो तो इसका ऑब्जेक्ट बनेगा अस और इसका पजेसिव बनेगा अवर या अवर्स और इसका रिफ्लेक्सिव बनेगा आवर सेल्फ। लेकिन आई ना दिया हो, यू दिया हो तो यू वाली सीरीज चलेगी, योर आएगा, इसका यू आएगा ऑब्जेक्ट और इसका होगा पजेसिव योर या योर्स और इसका रिफ्लेक्सिव होगा your self. लेकिन यू और आई दोनों ना दिए हों और फिर एक से ज़्यादा प्रोनाउन हो तो फिर कौन सा सीरीज चलेगा, दे का चलेगा। तो वहाँ पास उसका प्लूरल बनेगा, मतलब ऑब्जेक्ट बनेगा देम और उसका पजेसिव बनेगा देयर या देयर्स और इसका रिफ्लेक्सिव बनेगा देम सेल्फ। अब इस क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पास तीन प्रोनाउन एक साथ दिए हैं, सी दिया है, यू दिया, लेकिन आ गया आई, और जैसे ही आपने देखा आई तो आई वाली सीरीज चलेगा। तो ये तो यू वाला होता है, ये देयर मतलब प्लूरल वाला होता है, हर्ष तो यहाँ आएगा नहीं, क्योंकि पहली बात तो हम यहाँ से ऐसे काट सकते हैं कि यहाँ पास वर्क नाउन दिया है तो योर्स नहीं आएगा और देयर्स नहीं आएगा और ना ही हर्ष आएगा। अब आई है तो आई के कारण क्या आएगा, यहाँ पास अवर आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, अवर। ओके, जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया उसको आप याद कीजिएगा, आगे भी होगा। फिर देखिए यहाँ पास ये dash dash have a mistake, फिर देखिए हैव अ मिस्टेक मतलब बैड एक्ट में आएगा, ये बैड एक्ट में आएगा ना मिस्टेक, तो प्रोनाउन का सीक्वेंस हमारा क्या होगा, 123 का होगा। तो 123 का सीक्वेंस क्या है, 123 का सीक्वेंस क्या है, फर्स्ट पर्सन आई हो गया, सेकंड पर्सन यू हो गया, थर्ड पर्सन ये हो गया। तो आंसर क्या होगा इसका, थर्ड वाला, I you and she have a mistake.
फिर क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, the boys want us all to take up to projects. Okay, यहाँ पास भी प्रोनाउन का सीक्वेंस पूछ रहा है, तो देखिए मतलब बॉयज़ सबको चाहता है प्रोजेक्ट के लिए, तो ये तो गुड एक्ट में आएगा, बैड एक्ट में है नहीं। तो गुड एक्ट में क्या सीक्वेंस होगा हमारा, दो सौ इकतीस, दो सौ इकतीस। तो देखिए फर्स्ट सेकंड पर्सन किस में है, ये दिया है, फिर third person Sumit and Rahul, और थर्ड फर्स्ट पर्सन क्या दिया है, आई। तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाला, you, Sumit, Rahul and I. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को तो आप ध्यान से ही समझिएगा, it was that dash who has raised many question. अभी मैंने आपको बताया था, क्या कभी भी हम ऐसे लिखते हैं me has, me has done any job, मान लीजिए मी हैज़ कभी भी लिखा जाता है, नहीं लिखा जाता है। तो यहाँ पास देखिए क्या आ रहा है, हैज़ आ रहा है। तो हैज़ के कारण, हैज़ कब आएगा, जब, जब माई दिया होगा तब आएगा, नहीं। जब my self दिया होगा तब आएगा, नहीं। मी दिया होगा तब आएगा, नहीं। तो क्या आएगा यहाँ पास, आई आएगा। और हमेशा याद रखना है कि जब रिलेटिव प्रोनाउन का यूज़ हो और दो सेंटेंस को रिलेटिव प्रोनाउन जुड़ रहा हो तो उसके पहले it was से अगर रिलेटेड सेंटेंस से शुरुआत हो रही है तो वहाँ पास हमेशा सब्जेक्टिव केस का यूज़ करते हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट आपको ये समझना है कि ये जो, जो हैज़ आ रहा है, हैज़ मी के कारण कभी आ नहीं सकता, my self के कारण आ नहीं सकता, माई के कारण आ नहीं सकता, आएगा तो आएगा केवल आई के कारण आएगा। और आई के कारण यहाँ हैज़ नहीं आएगा, यहाँ पास क्या आएगा, हैव आएगा। क्वेश्चन में मिस्टेक है, ध्यान देंगे। तो आई के कारण यहाँ पास क्या आएगा, हैव आएगा। तो क्या बनेगा, it was I who have raised many question. ध्यान दीजिए क्वेश्चन में मिस्टेक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, see you and I can do work. Again वही क्वेश्चन रिपीटेड है, I think work दिया हुआ है, आई दिया है हमारा क्या प्रोनाउन, तो आई वाली सीरीज चलेगी। आई में क्या बताया था मैंने, अस बताया था, अवर या अवर्स बताया था, और फिर क्या बताया, our self. तो यहाँ पास पूछ रहा है पजेसिव, तो आई का सॉरी जब तीन प्रोनाउन एक साथ हो तो आई पजेसिव लेके चलेगा, तो वहाँ पास क्या होगा, फर्स्ट पर्सन के हिसाब से चलेगा। और फर्स्ट पर्सन में क्या होता है कि आई भी होता है, तो बी के सीक्वेंस को हम लेके चलते हैं, तो यहाँ पास हो जाएगा our work. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। You and he have to complete work. देखिए यू है, दो प्रोनाउन एक साथ हैं तो यू वाला चलेगा, अब बुक दिया हुआ है नाउन, तो क्या आएगा, योर आएगा। ओके, क्योंकि यू के कारण तो यहाँ पास क्या आएगा, योर आएगा, यू वाली सीरीज है। जब दो प्रोनाउन एक साथ हो तो यू वाला लेके चलेगा, आई होता तो आई के कारण अस वाला लेके चलता, अगर यू ना होता तो फिर ही डिसाइड करता, अगर दो प्रोनाउन एक साथ होते यू आई ना होता तो फिर दे, दे वाला कॉन्सेप्ट चलता। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं। I you and he are inform about lunch. यहाँ पास भी फिर देखिए तीन प्रोनाउन एक साथ हो गए तो आई वाला लेके चलेगा। लंच यहाँ क्या है, नाउन है, तो क्या आएगा, अवर आएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है you and his brother have taken. देखिए यू आ गया और एंड his brother, तो you decide करेगा, तो यू के कारण कार भी क्या दिया, नाउन दिया, तो यानी क्या आएगा, नाउन वाला आएगा। योर्स तो आएगा नहीं क्योंकि यहाँ पास नाउन दिया, हर्स भी नहीं आएगा क्योंकि नाउन दिया। अब डिसाइड करेंगे अवर की योर, तो यू है तो you decide करेगा, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, योर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पास क्या दिया है, a friend of from college lives in Washington. ये इस तरह क्वेश्चन जब भी आ जाए, a friend of, a good friend of, one of, one of, इस तरह के जब भी फ्रेंड हुआ करे, तो देखिए अब यहाँ पास ऑफ के बाद क्या दिया हुआ है, फ्रॉम दिया है, तो यानी कि नाउन तो दिया नहीं है, तो नाउन जब नहीं दिया है तो माइन, आ, माई तो आएगा नहीं क्योंकि माई के बाद नाउन आता है, अवर के बाद भी क्या आता है, नाउन आता है, देयर के बाद भी क्या आता है, नाउन आता है, लेकिन माइन ऐसा है जो बिना नाउन के यूज होता है, तो क्या बनेगा, a friend of mine from college lives in Washington. आप ऐसे ऑप्शन को कट करके आंसर तक भी पहुंच सकते हैं। अब यहाँ पास दिया है हुआ है आंसर क्या दिया, क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, this notebook is not yours perhaps it is that dash so you should not take it. पहली बात तो आप देखिए यहाँ पास पजेसिव का यूज़ होना है, यहाँ पास सो देख रहे हैं, सो नाउन नहीं है, सो का मतलब होता है इसलिए, ओके, तो यहाँ पास जो भी आएगा बिना नाउन वाला आएगा, ओके। अवर का यूज़ तो नाउन के साथ करते हैं, देयर का यूज़ भी नाउन के साथ करते हैं, हर का भी यूज़ नाउन के साथ करते हैं, लेकिन हर्स का यूज़ हम जहाँ नाउन नहीं होता वहाँ करते हैं, तो इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा हर्स। फिर आ जाइए क्या दिया है, राजेश एंड रमेश हैव. अब देखिए यहाँ पास प्रोनाउन दो दिए हुए हैं, ठीक, और थर्ड पर्सन वाले हैं। आई देता तो अस वाली सीरीज लेके चलता, यू देता तो अगर आई ना होता यू देता तो दे वाली यू वाली सीरीज लेके चलता, लेकिन आई और यू दोनों ही नहीं दिया है और दो प्रोनाउन एक साथ या दो नाउन एक साथ आ जाएं तो फिर कौन सीरीज लेके चलते हैं हम, दे वाली लेके चलते हैं। दे का ऑब्जेक्ट क्या होगा, देम, लेकिन यहाँ पास दिया क्या है, नाउन कार, तो आएगा पजेसिव, तो दे का पजेसिव क्या बनेगा, देयर, तो इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा देयर। नेक्स्ट देखिए, he looks at everything from window, he looks at everything from window. He का पजेसिव क्या होता है, पहली बात तो विंडो यहाँ पास दिया है नाउन, यानी कि हमारा पजेसिव केस का यूज़ होना है। अब ही का पजेसिव क्या होता है, एग्जैक्ट आंसर आप लगा सकते हैं हिज, ही का पजेसिव क्या होता है, हिज होता है। फिर देखिए the company should start that dash work, work दिया है नाउन, यानी कि आएगा यहाँ पास क्या, पजेसिव आएगा। अब देखिए कंपनी किस में आएगा, ये ही में आएगा कि सी में आएगा, किस में आएगा। देखिए नॉन लिविंग थिंग्स के लिए हम इट का, इट प्रोनाउन का यूज़ करते हैं। अब इट का जो भी यहाँ पास क्या होगा, पजेसिव होगा, वही होगा।
याद रखेंगे जब नॉन लिविंग थिंग्स हो, नॉन लिविंग थिंग्स हो और नॉन लिविंग थिंग्स सिंगुलर में हो तो इट का पजे-, अ, मतलब उसका पजेसिव क्या बनेगा, इट्स बनेगा। लेकिन नॉन लिविंग थिंग्स जब प्यूरल में हो तो फिर उसका पजेसिव क्या बनता है, देयर बनता है। तो हम ये कह सकते हैं देयर दोनों के लिए यूज़ किया जाता है, थर्ड पर्सन भी जब प्यूरल हो तब भी देयर और नॉन लिविंग थिंग्स हो तब भी। लेकिन नॉन लिविंग थिंग्स में अगर एक है तो उसका पजेसिव क्या बनेगा, इट बनेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा एग्जैक्ट, द कंपनी यानी नॉन लिविंग थिंग्स आ गया तो यहाँ पास इट का यूज़ करेंगे, तो क्या हो जाएगा, the company should start its work. Next question में देखिए, whatever they, uh, what, uh, whenever they go to market for shopping they take that dash umbrella. Umbrella क्या दिया हुआ है, नाउन दिया हुआ है, यानी यहाँ आएगा पजेसिव केस। अब देखिए यहाँ पास सब्जेक्ट में क्या दिया है, दे, तो दे का पजेसिव क्या होता है फ्रेंड्स, there होता है। ओके चलिए ये तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। फिर दिया हुआ है question, the financial adviser and finance officer has neglected work. अब देखिए यहाँ पास, यहाँ पास आपको कॉन्सेप्ट को समझना है, यहाँ दो नाउन एंड से जुड़ रहे हैं, पहला तो जुड़ रहा है द फाइनेंशियल एडवाइजर और द फाइनेंस ऑफिसर। ध्यान ये देना है कि जब दो नाउन एंड से जुड़े हो, पहले वाले नाउन के साथ आर्टिकल लगा हो तो जो पहला वाला नाउन होता है ना वही वाला दूसरा होता है। ध्यान दीजिएगा, जब दो नाउन एंड से जुड़ते हैं और दो अलग-अलग नाउन हो, ओके, जैसे यहाँ पास फाइनेंशियल एडवाइजर दिया, फाइनेंस ऑफिसर दिया, लेकिन पहले नाउन बस में आर्टिकल लगा है तो मतलब जो पहला वाला है वही दूसरा वाला भी है। और दूसरी चीज़ यहाँ से भी आप समझ सकते हो ना कि अगर ये अलग-अलग होते तो प्यूरल बनता, और प्यूरल का यहाँ क्या आता, हैव आता, लेकिन दिया क्या है, हैज़, तो यहाँ से भी हम समझ सकते हैं। लेकिन ये किसका टॉपिक है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का, वहाँ हम ये जाके डिस्कस करेंगे। बट यहाँ फिलहाल आपको समझ लेना है कि जब दो नाउन एंड से जुड़े हो, पहले नाउन के साथ आर्टिकल लगा हो तो आगे का जो भी बनता है सिंगुलर बनता है। ओके, अब फाइनेंशियल एडवाइजर किस में आएंगे, यानी मैस्कुलिन जेंडर में आएंगे, तो ही का क्या बनेगा, हिज बनेगा। और अगर ये इसमें भी आर्टिकल लगा होता दा, मान लीजिए the financial adviser the finance officer, तो फिर क्या होता, प्यूरल क्या बनता उसका, देयर बनता। लेकिन फिलहाल इसका आंसर क्या होगा, हिज होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। फिर आ गया question, one should not hide anything from family doctor. Family doctor यानी कि नाउन है, जैसे ही आपने वन देखा तो वन का पॉजिटिव क्या होगा, वंस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आइए। हाँ, अब यहाँ पास वही वाला कॉन्सेप्ट रिपीट हो रहा है, दो noun. The vice president of India and the vice chancellor of his university have given. पहली बात तो हैव यानी प्लूरल। अब देखिए पहले वाले में भी आर्टिकल लगा है, दूसरे वाले में भी आर्टिकल लगा है। जहाँ डेफिनेट आर्टिकल द लग जाता है चीज़ें फिक्स हो जाती है। तो ये एक है और ये एक है, मतलब दो बन के क्या हो गए, प्लूरल। तो प्लूरल के लिए पजेसिव किसका यूज़ करेंगे भाई, प्लूरल के लिए हम भले ही ये मैस्कुलिन जेंडर में आ रहे हैं लेकिन दो है तो किसका लेंगे हम, दे वाला लेंगे। तो इसका पजेसिव क्या बनेगा, देयर बनेगा। हर का तो सी के लिए यूज़ करते हैं, ही का हिज के लिए करते हैं, और वी का अवर के लिए, आ, वी का हो तो अवर करते हैं। लेकिन यहाँ पास दो आ रहे हैं क्या, नाउन एक साथ तो उसका वो प्यूरल हो गया, प्यूरल के लिए तो हम देयर का यूज़ करते हैं। ओके, ये मेरा लास्ट क्वेश्चन है। My friend Radha along with her sister has got dash job. Job क्या है? एक नाउन है। अब यहाँ पास देखिए my friend Radha दिया है और अलोंग विथ हर सिस्टर, तो एक प्रकार से तो आप सोचेंगे तो क्या बन गया, ये प्यूरल बन गया। और प्यूरल के लिए किसका यूज़ करते हैं हम? देयर का यूज़ करते हैं। लेकिन ध्यान ये देना है कि जब दो नाउन को along with, together with, included by, accompanied by, ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का टॉपिक है, बट फिलहाल आपको ये समझना है कि जब दो नाउन को अलोंग विथ से जोड़ते हैं तो पहला नाउन डिसाइड करता है आगे का जो भी आएगा, object, possessive case, reflexive case. My friend Radha, Radha यानी कि सी में आएगा, तो सी के कारण क्या बनेगा पजेसिव यहाँ, हर। ओके, तो ये थे कॉन्सेप्ट। सो फ्रेंड्स, ये था प्रोनाउन का पार्ट वन। अभी हम इसी तरह के कई पार्ट्स में प्रोनाउन को डिस्कस करेंगे और साथ ही में नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको एटलीस्ट 300 प्लस हम कराएंगे ताकि आपकी प्रोनाउन की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। अभी हम रिलेटिव प्रोनाउन, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन और भी आगे के जो प्रोनाउंस है वो सब डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।